नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको निर्जला एकादशी 2024 निर्जला एकादशी कब जाने तिथि, शुभ मुहूर्त, मंत्र, पूजा विधि और महत्व के बारे में बताने जा रही हूँ। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। निर्जला एकादशी 2024 निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने और व्रत रखने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और हर तरह के पापों से मुक्ति मिल जाती है। निर्जला एकादशी 2024 हिंदू धर्म में एकादशी का विशेष महत्व है। साल में कुल 24 एकादशी पड़ती है। जिस साल अधिक मास पड़ता है तो उस साल 26 एकादशी पड़ती है। ऐसे ही ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को निर्जला एकादशी का व्रत रखा जाता है। इस साल निर्जला एकादशी पर काफी शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस एकादशी को सबसे कठोर एकादशी में से एक माना जाता है, क्योंकि इस व्रत के दौरान पानी तक पीने की मनाही होती है। निर्जला एकादशी का व्रत रखने से दीर्घायु और मोक्ष प्राप्ति का वरदान मिलता है। आइए जानते हैं निर्जला एकादशी की तिथि, शुभ मुहूर्त, महत्व सहित अन्य जानकारी। कब है निर्जला एकादशी 2024? पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 17 जून को सुबह चार बजकर बयालीस मिनट से आरंभ हो रही है, जो 18 जून को सुबह छह बजकर तेईस मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में उदया तिथि के आधार पर निर्जला एकादशी व्रत 18 जून को रखा जाएगा। निर्जला एकादशी 2024 पारण का समय। निर्जला एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि के दिन किया जाता है। इस साल निर्जला एकादशी के पारण का समय 19 जून को सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से आठ बजकर दस मिनट तक है। निर्जला एकादशी पूजा विधि। इस दिन सुबह उठकर स्नान आदि करने के बाद भगवान विष्णु का मनन करते हुए व्रत का संकल्प लें। इसके बाद विष्णु जी की पूजा करें। इस दौरान उन्हें फूल, माला, पीला चंदन, अक्षत, भोग लगाने के साथ साथ विष्णु मंत्र, विष्णु चालीसा, एकादशी व्रत कथा का पाठ कर लें। अंत में विधिवत आरती कर लें। विष्णु मंत्र। निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। निर्जला एकादशी 2024 महत्व। निर्जला एकादशी को मोक्षदायिनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन बिना जल ग्रहण किए दिन भर व्रत रखा जाता है और अगले दिन यानी द्वादशी की तिथि को व्रत खोला जाता है। इसे सबसे कठोर एकादशियों में से एक माना जाता है। इस एकादशी को भीमसेनी पांडव एकादशी के नाम से भी जानते हैं। इसके साथ ही पूरी रात जाकर भगवान विष्णु से संबंधित भजन कीर्तन करते हैं। इसके साथ ही गरीबों और ज़रूरतमंदों को कपड़े, खाना, पानी, वस्त्र आदि का दान करते हैं। तो इस प्रकार हमारी निर्जला एकादशी के।
बारे में संपूर्ण जानकारी समाप्त हुई। दोस्तों, आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दें, जिससे वह भी निर्जला एकादशी की संपूर्ण जानकारी के बारे में जान सके। धन्यवाद।